अगर रोज के खाने में तेल का इस्तमाल कम करना है, तो जितना तेल अभी आप डालते हैं, उससे धीरे-धीरे कम कीजिए हलो शिमला, दिब्बे हिमाचल की इस प्रस्तुती में आप सभी का स्वागत है मैं आशा भंडारी लेकर आई हूँ आपके शहर की चुनेदा खबरें, तो आईए करते हैं शिरुवात शिमला में कोरोना का खौफ, मास्क पहन कर घूम रहे हैं लोग शीत लहर की चपेट में शिमला, कल भी भारी बारिश का अलट जारी विधान साभा में आईटी आई की बेटिया क्यों हुई हैरान भराडी के जंगल में जुआ खेल रहे तीन लोग गिरफतार, 3600 रुपे बरामत स्टोन क्रेशर एसोसियेशन की छेतावनी, सरकार ने गाइडलाइन ना बदली तो आंदोलन फाइन आर्स कॉलेश मांग रहा नजरे इनायत अब समचार विस्तार से कोरोना वारिस से राजधानी के लोगों में भै का महाल देखा जा सकता है शहर में अधिकांश लोग इस वारिस को लेकर सतर्क देखे जा सकते हैं माल रोड वरिजपर के लोग मास्क पहन कर घूम रहे हैं मासम विभाग ने जिला शिमला में शुकरवार को बारिश वा ओला विष्टी के लिए औरेंज अलर्ट जारी किया है आज भी जिला के उन्चाईवाले एक दो स्थानों पर हलकी बर्फबारी हुई वही शिमला समेत, रामपुर, सराहन और ठियोग में भी वारिश रिकॉर्ड की गई है जिससे पूरा क्षेतर शीत लहर की चपेट में आ गया है ITI की बेटियां विधान सभा में आज पहली बार आकर हैनान रह गई डिवे हिमाचल टीवी ने जब विधान सभा टूर के बारे में जानना चाहा तो केईयों ने सरकार को महला सुरक्षा के बारे में कड़े कदम उठाने के लिए कहा कुछ बेटियों ने राजनीती में इंटरस्ट ना दिखाने की बात कही वही कुछ तो इसकी सटी कारे प्रणाली को देखकर हैरान रह गई कैसा लग रहा है अब आये हैं ने देखेंगे तभी झार आपको मानोब आज कौन सरे विदान सभागा था है अज क्वेजद अब बात करते हैं गल्सेभी आपको क्या है लिए जए अपिछर शहर माफिशर शहर माफिशर माफ। अबसक्तलो क्यां में पीत क्या होँ माईशं। तर्टमकरर ने क्या के नियुक्त जाने की? तुप्यशनुजपसे लिए स्ऩrica क्या कुषिय। आप वहालोमें आच कल वो तुपिक्क क्या हमारी से माईशविशनू kidneys? कशी। माम कहाएं सिर्फment dollar सुनुधन का? क्या बात हो सकती है आज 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 करते हैं क्या जागरुक हो सकती है कर दो करें नहीं करें को सब्सक्राइब आज पत्राइब अचिछा इस नाम इसका कर दोगी को यहांTIN शुदिया किल्दन हैं। है यह नाम है? अटको के बिंए कौंट इस डियें पॉरिया? जो और संगीतर हागह बशचा वाहँ जाग expert% क्यूंकि आप बच्चों के साथ रहते हैं, ग्राउंड लेवर पर बाते की जाती हैं, और कर्मिया भी होती हैं, वो चच्छाई भी होती है। बच्चों के लिए बच्चों के लिए बटशा है इंके लिए बॉट चाहँ हैं इसे जाए हमारे साथ सर भी है यहां पे ITIK है इसे बात करते हैं क्या नहीं है प्रदीफु आज भी धान सबा में आप कितनी बारी बट्चों को ले गया हैं बिल्कुल आप इसके कालवाइश से मतलब बिल्कुल जागुक होंगे की इस तरीके से होती है तो आप बच्चों के साथ रहते हैं को बीटियों को लेकर वह कोई ऐसी है उजना जो आप सरकार के समक्ष रख सकते हैं एक तो बच्चों को जो है लड़कियों को खास कर तो जो स्क्यूर्टी उस परपस से थोड़ा सा बच्चों को काफी इंप्रोव की जूरूर्ट है जो सेफ्टी परपस से काफी डे बाई डे जितनी भी जो प्रॉलम्स आरी हम सुनते हैं नियूस में कहीं भी बहुत जाए और कॉलेजिस में कई सुझा हो सकते हैं और सुरक्षा का मुदाफिल बहुत बढ़ा है दिपेह माशल टीवी के लिए अमन के सा दिपेका शर्मा के लिए शिमला पुलिस ने जंगल में जुआ खेलते हुए कुछ जुआरियों को पकड़ा है लकड बाजार पुलिस को सोचना मिली थी कि भराडी के जंगल में कुछ लोग जुआ खेल रहे हैं पुलिस ने दबिश देकर उन्हें दबोश लिया और इनके कबजे से 3,630 रुपे की नकती भी बरामत की गई है इनमेंसे दो व्यक्ति स्थानी थे जबकि एक नेपाली मूल का है पुलिस ने मामला दर्ज कर लिया है गुरुवार को विधान सभा सत्र के दोरान हिमाचल स्टोन क्रशर एसोसियेशन ने मांगो को लेकर सरकार को ग्यापन सौंपा साथ ही चेतावनी दी की सरकादे अपनी गाइडलाइन में अगर बदलाव नहीं किया तो प्रदेश भर में आंदोलन किया जाएगा आज पिधान सभा सदन में यहाँ पी जिस तरह से स्टोन क्रशर एसोसियेशन के लोग भी सिरकार से कई उमीदे लेकर आए हैं तो इसे यहाँ पे हम बात करेंगे और जानेंगे कि आखे क्या उमीदे हैं आपको सबसे पहले आपका क्या नाम है मैं डिस्टी कांगडा का परधान हो रनवीर सिंग मेरा नाम है क्रेशर एसोसिशन की तरफ से हम मान रखने के लिए हम मानिय मुख्यमंत्री जी के पास आए हैं अपने इंडस्टी मेंस्टर जी के पास आए हैं पच्ची दो 2020 को एक ओफिस ममरेंडम हमारे इंडस्टी सेक्टी द्वारा निकाला गया है उसके उपर ऐसे प्रवाधान किये गए हैं कि हिमाचल का ओनर स्टोन क्रेशर चाहे ट्रेक्टर यूनिन के लोग है, ट्रेक्टर माले, चाहे हमारे ट्रिपफर यूनिन के सारे लोग है ऐसा प्रवाधान उन्होंने इसमें निकाल दिया है कि कोई भी ट्रेक्टर, ट्रॉली, ओवरलोड, मटेरियल लोड करता है तो उसकी registration कैंसल करके ड्राइवर का license कैंसल करके लेकिन ये तो सरकार ने एक भले के लिए ही फैसला लिया है ना तो इस चीज का बिरोध क्यों हो रहा है इस चीज का बिरोध ऐसा ही हो रहा है कि हम हिमाचल के लोग हैं एक मातर क्रेशन एक स्टोन क्रेशन दोगों को रुजगार दे अगर ऐसा सक्ती का कनून इनों ने लगा दिया और जो भी illegal material लेके पहले ऐसा होता था कि उसका चलान कर दिया जाता था warning होती थी चलान एक बार दूसरी बार चैसी बार उसके उपर केस चलाया जाता था सरकार ने ऐसा प्रावाधन कर दिया है कि पहली बार ही उसके उपर 381 का मुकदमा दर्ज कर दिया जाएगा लेकिन जिस तरह से इन्होंने बताया तो मुझे लगता है कि जो ओवर्लोडिंग का जो इन्होंने बताया ये एक कही न कहीं सरकार ने सुरक्षा के मते नजर सही फैसला भी आई लेकिन फिर भी आपका क्या सुचाओ है कि इसके मिर्क सरकार को क्या कदम ऐसा उठाना चाहि जैसे कि अगर आप अपनी माइनिंग लिए से मटेरल उठाते हैं तो पहले आप एक किलोमेटर दूर जाके डंप करेंगे फिर उठाके दुबार आपने स्टोन प्रेशर पले के जिसकी वज़ा से मटेरल का रेट बढ़ जाएगा तो दो बार मटेरल के हैंडलिंग करना प हम उतना ही मटेरल डालते हैं तो क्या उमीद लेकर आए हैं आप और क्या मांग आपकी रहेगी सिर्कार से और कर आपकी इन मांगों को नहीं पूरा कर पाती है फिर आगे का किया रही है तो आगे का प्ले माचल जो पांच तरीक से वहां से हटाल पे जा रहे हैं तो फर्स् पांचरत से जो इस सरकार निकाना निकाला यह तकी मांगों कोट सकते हैं मांग रहेल। यह स्टार बॉसले बाउसर पर आपकी उपड़िशा कर आपार मांगे की मांग का यहरे को सिन फौर शूरे तो वह साथ हैं के आगे binding आक आपशन था अर्श ओन नहीं कि दिसकुशन के तो वह तो मैं गलत है। माचल में तक्रीबन चारसों से उपर कुछ स्टोन करशर होगा जी आज की इस ओडर से तो एक पी करशन नहीं चल पाएंगा। मैंडम यह नहीं आज चारसों से पाएंगे में अजय कोई कानून पास होगा है उसको चनान भुगत की उसको सॉल होगा तो मैं ऐसा है कि हमारे एक ही स्टोन कशर एना माइनिंग एज की हमार्चल में अलाओ लिए है। कि हमारे मांचल की बहुंट यह से हमारे माःड को यह सब उसके चाहिए लास हमारे बिजली के बिलों के इसाब से उसमें तनैजिज्ञ हम संक है थी कि हमेर 12 गृत के आदिया हिए कि हमने क्या का उसकीन गया हुषा है उसकी तो फेला एंडे kali है जो हमार हमारा हमारे माचल से मैतिर निखडा वहा वो पंजाब में जारहा है जसेन का बॉन्ड उसमें है तो हमारा जो तो पंजाब सरया जेसी बगएर ऐसे कर सकती है और पूरे इंदोस्तान में सारी जगह जेसी बी जगी रगी है और स्रफ हमारे माचल में क्यों नी जा चुके हैं, हमारी उना बंद है, पहली तारिक से उना बंद है, आज दिस्ति कांगडा, चंबा, सारा बंद कर रहे हैं, पूरा बंदों के आज से, तो इस तरह से विधान सभा सदन में कई अपनी मांगो को लेकर आए हैं और उमीद भी है, स्टोन क्रेशर एसोशेशन को की, सरकार ने जो गाइडलाइस जारी की है, उन गाइडलाइन्स को वे संचोधित करें, जिस तरह से इन्हें भी फायदा मिल सके, स्टोन क्रेशर है, यहाँ पे कई बेरोजकारों को इन्होंने जिस तरह से रोजकार दिया है, तो कई तमाम यहा पहां पे आये हैं सरकारिप की मांगो को जरूर पूरा करेगी। के साथ छात्रों को पढ़ाया जा रहा है। ऐसा लगता है कि प्रशासन इस कॉलेज को मानो भूल गया है। करना पढ़ाया है। आई यहां पर पढ़ने वाले चात्रों से आरोवरू को भाते के जानते हैं कि इस कॉलेज में किसरा की दिख्तों का सामना करना पढ़ाया है। अपना कैंपस नहीं है और अभी जो कैंपस हमारे पास है यहां पर रूम्स भी नहीं है जहां पर फ्लासस लगा जाएं। और यहां पर इंस्ट्रुमेंट्स भी नहीं है और इविल सब्चेक्ट्स बहुत सारे हैं। बहुत सारे इंस्ट्रुमेंट्स भी हमारे सब्चेक्ट हैं। यहां पर इंस्ट्रुमेंट्स एविलेवल नहीं है। तो आप क्या मांग करना चाह रही है परशाशन से। मैं मांगना चाहूँगी कि अभी आगे चल कर दें, बहुत सारे बच्चे बाहर से भी हाँ पर आते हैं, हिमाचल से ही नहीं बाहर से भी आते हैं My name is Raj Thakur, I came from Manali, just to study Fine Arts, as my father was a draftman, so my aim is also to be a good person, be like him, and in this college, teachers are really good, but the faculties and facilities are not so much, but we are still adjusting in this, so it's a privilege that we are getting this chance here. to study and even teachers are really good. It means that we are the mercy of our brothers, but still at the same time the government provided us the direction of the court, what would mean for the court of the court of the court and the counts of the court. कि यहां पर काम चल रहे हैं इसमें काम चला रहे हैं लेकिन बच्चे हमारे सिंसिर हैं इस कम हमें गुजारा कर रहे हैं कि यहां पर रहे हैं कि यहां पर रहे हैं इसका रहे हैं इसका अब को बता दे कि यह जो कॉलिज है देवाचेद परकेश का मात्र और फाइनार्स कॉलिज हैं और यहां पर ine बचांइ मिल बररे हैं इसका प्रिछाषन से ganz वाहा की है कि इस कॉलिजी में बचले भीखानी बूफश्य कर आई तो ये थी राजधानी शिम्ला की कुछ चुनिंदा खबरें मिलेंगे रातरी आठ बजे प्रदेश भर की सुर्खियों के साथ और फिर कुछ तुनों बाग और थोड़ा का और अगर नमक कम करना है तो भी यही खाना पकाते समय नमक की मात्रा आप धीरे धीरे कम करते चाहिए और उपर से सालेड, दही या फल पे नमक मच रखिए चाय में चिनी लेते हैं यानि कोई नहीं लीजे लीजे बस आदा चमच कम कर दीजे और कुछ दिन बाल